Hey everyone, welcome to Engage with FL. इस वीडियो में मैं आपको बेसिक चीज़ें बताने वाला हूँ FL studio के बारे में। बहुत छोटी से छोटी चीज़ भी यहाँ पे मैं आपके सामने क्लियर करूँगा। चैनल का नाम है engage with FL and यहाँ पे सारी की सारी वीडियोस आपको FL studio से रिलेटेड ही मिलेंगी। सो, जल्दी से ओपन करते हैं अपना FL studio 20। सो, जब आप first time FL studio open करोगे सो कुछ इस टाइप का इंटरफेस आपके सामने आएगा। यहाँ पे सबसे पहले चलते हैं सबसे टॉप पे। यहाँ पे कुछ आपको मेन्यूज़ दिखेंगे। सो, सबसे पहला है फाइल। सो फाइल थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, सो सारी चीज़ें यहाँ पे मैं कवर कर देता हूँ। New basic 808 with limiter, अगर आप यहाँ पे चूज़ करोगे सो यहाँ पे एक न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट हो जाएगा। आपके पास यहाँ पे कुछ 808 के सैम्पल्स आ जाएंगे एंड मिक्सर पे मास्टर चैनल पे आप देख सकते हो इफेक्ट ट्रैक पे लास्ट में एक लिमिटर भी आपको मिल जाएगा। आप चाहो तो न्यू फ्रॉम टेम्पलेट्स भी कर सकते हो एंड यहाँ पे आपको काफ़ी सारी टेम्पलेट्स भी मिलेंगी। यहाँ पे आप अपनी टेम्पलेट्स भी क्रिएट कर सकते हो, वो मैं आगे जाके आपको बताऊंगा। नेक्स्ट है ओपन। सो ओपन पे आप क्लिक करोगे सो आप अपने प्रोजेक्ट्स को ओपन कर सकते हो, जो डिफ़ॉल्ट इसका पाथ होगा। Then यहाँ पे हमारे पास तीन ऑप्शंस हैं, save, save as, save new version. So इनमें डिफरेंस क्या है? सो, सबसे पहले अगर आप एक प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हो सो आप करोगे सेव एज, सो that एक वो प्रोजेक्ट फाइल FLP एक वो क्रिएट हो जाए। एंड अगर आप एक प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हो जो ऑलरेडी आपने सेव किया हुआ है, फॉर एग्जांपल 2-3 दिन के बाद आपने वो प्रोजेक्ट खोला है, सो वहाँ पे आप क्या करोगे, अगर आपने कुछ एडिट्स करे हैं सो आप करोगे सेव, सो that वो जो आपने फाइल क्रिएट करी है प्रोजेक्ट फाइल उसी में सेव हो जाए। Then यहाँ पे है सेव न्यू वर्जन। सो इसका मतलब क्या है, अगर आप किसी ट्रैक पे काम कर रहे हो, फॉर एग्जांपल आपका कोई ट्रैक है जो 100 BPM का है एंड आप चाह रहे हो कि एक आप सेम सैम्पल्स के साथ सेम चीज़ें उसमें होनी चाहिए लेकिन उसका टेम्पो होना चाहिए 130, सो थोड़ा सा उसमें डिफरेंस है। सो आप यहाँ पे सेव न्यू वर्जन भी कर सकते हो। यहाँ पे क्या होगा, FL studio एक सेकेंड फाइल बना लेगा जिसमें आपके सारे के सारे सैम्पल्स होंगे जो आपने अपने प्रोजेक्ट में यूज़ करे थे। Then यहाँ पे इंपोर्ट, सो आप मिडी फाइल्स इंपोर्ट कर सकते हो। वैसे आप ड्रैग एंड ड्रॉप भी कर सकते हो, आपको यहाँ पे ऑप्शन में जाने की ज़रूरत नहीं है। एक्सपोर्ट पे आप यहाँ पे जो आप भी आपका प्रोजेक्ट है, आपने ट्रैक कंप्लीट किया है, ट्रैक बनाया है, वो आप एक्सपोर्ट कर सकते हो। Wave file, M P three, O G G, F L A C, MIDI file, etcetera etcetera. And FL Studio 20 में एक ऑप्शन और है जहाँ पे आप साउंड क्लाउड पे डायरेक्टली अपलोड भी कर सकते हो। Then यहाँ पे आप वीडियो फाइल भी एक्सपोर्ट कर सकते हो। Then उसके बाद है प्रोजेक्ट। सो अगर आप अपने किसी फ्रेंड के साथ या फिर किसी और आर्टिस्ट के साथ कोलैबोरेट कर रहे हो सो आपको ज़रूरत होगी FLP जो आपका प्रोजेक्ट है उसका एक पैक बनाने की।
उसको एक जिप फाइल बनाने की। सो यहाँ से वो काम आप कर सकते हो, जिप लूप पैकेज। सो जितने भी सैम्पल्स हैं वो एक रार फाइल या फिर जिप फाइल बन जाएगी जिसमें वो सारे के सारे सैम्पल्स होंगे विद योर FLP। Then यहाँ पे है प्रोजेक्ट बोन्स। सो प्रोजेक्ट की जो बोन्स हैं, एक एक प्रीसेट जो आपने यूज़ करा है वो सारे के सारे फोल्डर्स बन जाएंगे एक पर्टिकुलर आपके प्रोजेक्ट के फोल्डर में। देन यहाँ पे है project data files. For example आप कुछ काम कर रहे हो एंड आपको अपने दूसरे सिस्टम पे या फिर लैपटॉप पे या फिर आप कह लो आपको कोलैबोरेट करना है सो किसी और के साथ, सो वहाँ पे आपको वो प्रोजेक्ट फाइल भेजनी होगी। अगर आप FLP भेजोगे सो वो इतना नहीं सही रहेगा क्योंकि वहाँ पे जो आपने FLP भेजी है उसके अंदर कोई भी इंस्ट्रूमेंट्स नहीं होंगे, आई मीन सैम्पल्स नहीं होंगे, इंस्ट्रूमेंट्स होंगे सैम्पल्स नहीं होंगे। सो, सारे के सारे आपको सैम्पल्स अगर एक फोल्डर में चाहिए देन आपको यहाँ पे प्रोजेक्ट डेटा फाइल्स पे क्लिक करना होगा एंड उस पर्टिकुलर फोल्डर में अपने सारे के सारे सैम्पल्स जो यहाँ पे आपने यूज़ करे हैं अपने प्रोजेक्ट में वो सेव हो जाएंगे। देन यहाँ पे आपके कुछ रीसेंट प्रोजेक्ट्स आ जाएंगे। देन उसके बाद है एग्जिट। सो एडिट में कुछ ज़्यादा खास नहीं है। ऐड में अगर आप जाओगे तो यहाँ से आप VST इंस्ट्रूमेंट्स को जो FL Studio की स्टॉक प्लगइन्स हैं उनको यूज़ कर सकते हो। देन आते हैं पैटर्न्स में। सो FL Studio में हम बनाते हैं पैटर्न। यहाँ पे मैं आगे चल के आपको बताऊंगा कि पैटर्न्स कैसे बनाने हैं एंड कहाँ पर बनाने हैं। देन नेक्स्ट है व्यू। सो यहाँ पे आप कस्टमाइज़ कर सकते हो अपने FL Studio को अपने अकॉर्डिंग कि आपको क्या चीज़ कहाँ पे चाहिए। फॉर एग्जांपल अगर मुझे यहाँ पे प्लेलिस्ट अभी नहीं चाहिए सो मैं यहाँ से जाके प्लेलिस्ट पे आप देख सकते हो राइट टिक लगा हुआ है, सो इसको मैं हटा दूंगा। सो यहाँ पे प्लेलिस्ट रिमूव भी हो जाएगी। सो, इस तरीके से प्लेलिस्ट आप देख सकते हो ये चली गई है। एंड अगर मैं यहाँ से जाके व्यू पे अगेन प्लेलिस्ट पे क्लिक करूँगा सो यहाँ पे अगेन मेरे पास प्लेलिस्ट आ गई है। सो, ये थोड़ा सा लेंदी ऑप्शन है एंड व्यू की ज़्यादा ज़रूरत आप लोगों को नहीं पड़ेगी। सो, वो आपको शॉर्टकट्स यहाँ पर भी हैं, आप ये देख सकते हो। सो, मैं अभी आपको आगे एक्सप्लेन करने वाला हूँ। देन है ऑप्शन। सो यहाँ पे जाके आप अपनी सिस्टम की जो FL Studio की सेटिंग्स हैं उसको चेंज कर सकते हो। वो भी वीडियो आगे मैं लेकर आऊँगा आपके लिए क्योंकि वो थोड़ी सी डिटेल्ड वीडियो होगी। देन है यहाँ पे टूल्स। सो यहाँ पे टूल्स में भी आपको कुछ टूल्स मिलते हैं FL Studio आपको प्रोवाइड कराता है। सो यहाँ पे इसके ऊपर भी आगे चल के वीडियो डिटेल में आएगी। देन यहाँ पे है हेल्प। सो अगर आपको कुछ हेल्प चाहिए सो आप FL Studio के यहाँ पे वेबसाइट पे जाके यहाँ से आपको डायरेक्टली जो लिंक है वेबसाइट के मिल जाएंगे। फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप देख सकते हो इंटरनेट लिंक। सो अगर आप यहाँ पे क्लिक करोगे सो एक ब्राउज़र ओपन हो जाएगा जहाँ पे FL Studio का होम पेज आएगा। सो एक बारी मैं आपको करके दिखाता हूँ।
सो, जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे डायरेक्टली लिंक्स अटैच्ड हैं। सो, यहाँ पे उसके बाद हमारे पास दो मेन ऑप्शंस आते हैं, जो है ये और ये। ऑप्शंस नहीं, नॉब्स हैं ये। सो, ये जो नॉब है ये वॉल्यूम नॉब है, आप इसको कभी भी नहीं छेड़िएगा, क्योंकि अगर आपने यहाँ पे कुछ प्रोजेक्ट बनाया है और अगर आपका ये यहाँ से डाउन है लेवल, सो आपका जो एक्सपोर्ट आप ट्रैक करोगे वो ढंग से साउंड उसमें नहीं आएगी, उसमें वॉल्यूम हमेशा कम आएगी। यहाँ पे मिक्सर चैनल पे भी मास्टर है, सो ये मत सोचिएगा ये मास्टर और ये यहाँ पे दोनों लिंक हैं, ऐसा नहीं है। ये चाहे आप इतना ऊपर भी कर दो और इसको अगर डाउन कर दोगे या ज़ीरो कर दोगे, सो आपके FL studio में से आउटपुट नहीं निकलेगा। सो हमेशा इसको रीसेट ज़ीरो डी बी पर रहने दीजिएगा। सो यहाँ पे आपके पास आती है मास्टर पिच नॉब। सो अगर आपने कोई FL studio में अपना प्रोजेक्ट क्रिएट करा है एंड अगर आप चाहते हो पूरे प्रोजेक्ट का स्केल चेंज करना, सो आप वो यहाँ से कर सकते हो। जनरली आपको रिक्वायर्ड नहीं होगा, लेकिन आप इसको बिल्कुल भी मत छेड़िएगा। सो यहाँ पे अगर आप इसको करते हो हंड्रेड सेंट्स, तो इसका मतलब है वन सेमीटोन आपने अप कर दिया है। ऐसी अगर आप टू हंड्रेड जाते हो, सो टू सेमीटोन्स आपने इसमें ऐड कर दिया है, आई मीन हाई कर दिया है। सो इसको रीसेट। देन यहाँ पे कुछ हमारे सामने ऑप्शंस हैं, यहाँ पे पैटर्न मोड और song mode. So F L studio में हमारे पास दो मोड होते हैं। पैटर्न मोड ये आप देख सकते हो यहाँ पे है चैनल रैक। सो यहाँ पे हम अपने ड्रम बीट्स क्रिएट कर सकते हैं, कोई भी पैटर्न्स बना सकते हैं, चाहे वो मेलेडी हो या वो ड्रम पैटर्न हो। देन उसके बाद आता है हमारे पास सॉन्ग मोड, जो कि है ये प्लेलिस्ट वाला। सो यहाँ पे हम सारे के सारे अपने ट्रैक्स ऐड कर सकते हैं और एक पूरा का पूरा ट्रैक बना सकते हैं, सैम्पल्स ऐड कर सकते हैं, मेलेडी लूप्स अगर आपके पास कोई वेव फाइल है वो यहाँ पे आप ऐड कर सकते हो। सो यहाँ पे इस तरीके से हमारे पास दो मोड हैं। अगर आप पैटर्न पे करोगे सो ये प्ले होगा, मैं आपको दिखाता हूँ। ये आप देख सकते हो यहाँ पे ये रन हो रहा है। एंड अगर हम सॉन्ग मोड पे जाते हैं और प्ले करते हैं, सो आप देख सकते हो यहाँ पे जो मार्कर है वो हमारा प्लेलिस्ट पे स्टार्ट हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पे हमारे पास रिकॉर्ड बटन। अगर आपको अपनी वॉइस रिकॉर्ड करनी है या फिर अपने वोकल्स रिकॉर्ड करने हैं, सो आप यहाँ से रिकॉर्ड FL studio में कर सकते हो। देन यहाँ पे हमारे पास आता है मास्टर टेम्पो। सो आपके प्रोजेक्ट का क्या टेम्पो होना चाहिए, क्या बीपीएम होगा, वो यहाँ से आप देख सकते हो। अभी यहाँ पे है 130, आप इसको चेंज भी कर सकते हो अपने ट्रैक के अकॉर्डिंग। चेंज करना बहुत ही सिंपल है, यहाँ पे आप लेफ्ट क्लिक करोगे और इसको अप एंड डाउन कर दोगे माउस से, सो ये चेंज हो जाएगा। देन यहाँ पे आप कुछ प्रीसेट्स भी हैं, आई मीन डिफाइंड है, प्री डिफाइंड है, सो यहाँ से भी आप सिलेक्ट कर सकते हो 80, 90, 100, 110, 120, 130, सो आप यहाँ से भी सिलेक्ट कर सकते हो।
देन यहाँ पे हमारे को और थोड़े से टूल्स मिल जाते हैं। सो फर्स्ट वाला है मेट्रोनॉम। ये मेनली आपका जब आप रिकॉर्ड करते हो वोकल्स को या फिर किसी भी चीज़ को रिकॉर्ड करते हो तब काम में आता है आपका मेट्रोनोम। देन यहाँ पे है wait for input to start playing. ये थोड़ा सा रिकॉर्डिंग एंड आपकी मिडी रिकॉर्डिंग या फिर वोकल रिकॉर्डिंग से रिलेटेड है। सो आगे जो वीडियो आएगी वो मैं वहाँ पे इस चीज़ को एक्सप्लेन कर दूंगा। देन यहाँ पे है काउंटडाउन बिफोर रिकॉर्डिंग। सो ये भी सेम वही चीज़ है आपकी रिकॉर्डिंग से रिलेटेड। सो पहले काउंट होगा उसके बाद रिकॉर्ड होगा। ब्लेंड रिकॉर्डिंग, ये सारी चीज़ें रिकॉर्डिंग से रिलेटेड हैं, ये जो ऊपर वाले आप पांच टूल्स देख सकते हो। देन यहाँ पे typing keyboard to piano keyboard, अगर ये ऑफ होगा और अपने आप कीबोर्ड पे, कीबोर्ड आपका जो कंप्यूटर का या फिर लैपटॉप का कीबोर्ड है उस पर अगर आप कोई की प्रेस करोगे सो आप देख सकते हो यहाँ पे अगर मैं कोई की प्रेस कर रहा हूँ, फॉर एग्जांपल एल प्रेस कर रहा हूँ, सो यहाँ से ये पैटर्न और सॉन्ग मोड पे शिफ्ट हो रहा है। Song mode, pattern mode, song mode, pattern mode. So और अगर मैं इसको एनेबल करता हूँ, सो यहाँ पे अगर मैं कोई इंस्ट्रूमेंट ऐड करता हूँ, for example F L keys, so ये पियानो है, यहाँ पे अगर मैं एफ को प्ले करता हूँ और ये एनेबल है, सो आप सुनोगे कि FL studio, I mean जो एफ एल कीज़ है उसमें से साउंड आएगी। एंड अगर मैं इसको ऑफ करता हूँ सो यहाँ पे साउंड नहीं आएगी। सो, इसका सिंपली मीनिंग है ये जो आपका कंप्यूटर कीबोर्ड है उसको आप चेंज कर सकते हो अपने मिडी कीबोर्ड में। देन उसके बाद यहाँ पे है हमारे पास scroll to reach time markers. So जब आप यहाँ पे अपना ट्रैक पूरा बनाओगे, सो जब वो प्ले होगा सो वो एक थोड़ा सा स्लाइड होना शुरू कर देगा अगर ये ऑप्शन एनेबल होगा तो। देन यहाँ पे है स्टेप एडिटिंग मोड, सो ये आपको एडिटिंग में यूज़ होगा। देन यहाँ पे है enable note slash clip groups. So यहाँ पे FL studio में सबसे अच्छी चीज़ ये है, अगर आप कहीं भी चीज़ पे अपना माउस कर्सर लेकर जाते हो सो आप लेफ्ट में देख सकते हो यहाँ पे वो आपको बता देगा कि ये एग्जैक्टली क्या चीज़ है। सो जैसा यहाँ पे अगर मैंने अपना माउस कर्सर लेकर आया सो यहाँ पे वो बता रहा है enable note clip groups. So यहाँ पे आप ये चीज़ सिलेक्ट कर सकते हो। देन उसके बाद है multi link to controllers. Basically ये आप मैनुअली ही करोगे, यहाँ से अगर आप करोगे तो थोड़ा सा आपको प्रॉब्लम हो सकती है। मैं मेनली यहाँ से यूज़ नहीं करता हूँ, मैं डायरेक्टली नॉब पे जाके लिंक करता हूँ। वो थोड़ी सी एडवांस लेवल की चीज़ें है, वो आने वाली वीडियोस में आप सीख जाओगे। देन यहाँ पे हमारे पास आता है टाइमिंग्स, जो कि है बार्स और बीट्स की। फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे एक पैटर्न है मेरे पास वो बनाता हूँ और ये आप देख सकते हो ये हमारा मार्कर अभी वन पे, सो यहाँ पे वन पे और इसको अगर मैं लेके जाता हूँ नाइन पे या फिर एट पे, सो आप ये देख सकते हो ये हमारे को बार्स और बीट्स बताएगा। यहाँ पे है बार और यहाँ पे है बीट। सो एट्थ बार की फर्स्ट बीट अगर मैं यहाँ पे करता हूँ सो आप ये देख सकते हो एट्थ बार की फिफ्थ बीट। देन यहाँ पे हमारे पास ऑडियो लेवल्स आते हैं, अभी मैं आपको वो सुना दूंगा, एक बारी मैं यहाँ पे हल्का सा सुनाता हूँ आपको। सो आप ये देख सकते हो यहाँ पे वेवफॉर्म टाइप की आ रही है एंड यहाँ पे आपके पास साउंड लेवल्स आ रहे हैं।
देन यहाँ पे है आपकी सीपीयू यूजेज कि आपका सीपीयू एंड रैम कितना यूज़ हो रहा है, वो आप यहाँ से देख सकते हो। अगर आपने ज़्यादा इंस्ट्रूमेंट्स ऐड कर दिए हैं सो यहाँ पे आप देखोगे कि ये रेड हो जाएगा एंड ये काफ़ी हाई हो जाएगा। सो, यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे पास कुछ और टूल्स हैं जो कि है अंडू। सो ये आप बेसिकली शॉर्टकट की से भी कर सकते हो। मैं एक वीडियो लेकर आऊँगा जहाँ पे मैं इसके शॉर्टकट्स भी बताऊँगा। सो ये स्टार्टिंग है, अभी बहुत सारे आपको वीडियोस मिलेंगे। देन यहाँ से आप ऑडियो एडिटर ओपन कर सकते हो जो कि है एडिसन। देन यहाँ से है one click audio recording, so record कर सकते हो। ये मेनली आपको शॉर्टकट कीज़ दे रखी हैं जो आप अपने कीबोर्ड पर भी कर सकते हो। देन यहाँ पे आते हैं, सो ये है main snap, quantization, step edit, step. So यहाँ से मेनली आप चेंज करोगे आपका जो यहाँ पे बीट्स हैं वो कितना डिवाइड हो रही है। फॉर एग्जांपल अभी ये लाइन पे है, सो यहाँ पे अभी आपको ये जो है ये फर्स्ट बीट है आपकी, जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे चार बीट होती हैं। सो एक बारी मैं इसको यहाँ से करता हूँ यहाँ तक, सो वन टू थ्री फोर, सो यहाँ पे चार बीट आ रही हैं आपके पास। अब यहाँ पे अगर मुझे इसको फर्दर डिवाइड करना है, आप मैं जूम कर लेता हूँ आपको इसको, सो मैं यहाँ पे जूम कर लेता हूँ एंड अगर मैं इसको करता हूँ हाफ स्टेप, सो आप देख सकते हो हमारे पास ये फर्दर डिवाइड हो गया, जो हमारी बीट्स थी वो हाफ हो गई हैं। सो अब यहाँ पे हमारे पास एट बीट्स आ गई हैं। सो ये आप देख सकते हो यहाँ पे ये है बार, ये है बीट एंड ये फर्दर उसकी बीट है, आई I mean mean जो डिवाइड हुई है। सो इस तरीके से यहाँ से आप चेंज कर सकते हो। ये मेनली जब आप मेलोडीज़ वगैरह बनाओगे पियानो रोल पे, सो आपको ये वहाँ पे काम में आएगा। देन यहाँ से आप जितने भी पैटर्न्स बनाओगे, सो यहाँ पे FL studio में आप बहुत सारे पैटर्न्स बना सकते हो, जैसा कि मैंने अभी आपको पहले बताया था। सो यहाँ पे अगर आप देखोगे, सो अभी एक पैटर्न है, अगर आपको न्यू पैटर्न करना है सो आप यहाँ से जाओगे और न्यू पैटर्न बना लोगे, फॉर एग्जांपल ड्रम्स, एंड आप देख सकते हो यहाँ पे आ गया है ड्रम्स। आप और भी बना सकते हो, इस टाइप से आप पैटर्न्स ऐड कर सकते हो। देन आगे चलते हैं, सो यहाँ पे आगे हमारे पास कुछ और टूल्स आते हैं। बेसिकली टूल्स नहीं है, यहाँ पे ये है शॉर्टकट कीज़ ही एक तरीके से आप कह सकते हो, शॉर्टकट आइकन्स, शॉर्टकट कीज़ नहीं, शॉर्टकट आइकन्स। सो अगर आप इसको करते हो, सो ये प्लेलिस्ट है, सो ये वाला जो प्लेलिस्ट है इससे इनेबल और डिसेबल हो जाएगा। सो ये हाइड हो गया एंड अगर आपको प्लेलिस्ट लेकर आनी है सो आप इस पर क्लिक करोगे तो प्लेलिस्ट आ जाएगी। इसको अभी मैं रिमूव कर देता हूँ। देन यहाँ पे हमारे पास आता है पियानो रोल। सो ये है पियानो रोल। डेडिकेटेड वीडियो आएगी पियानो रोल पे, प्लेलिस्ट पे, चैनल रैक पे, ब्राउज़र पे, हर चीज़ पे, मिक्सर पे भी। देन यहाँ पे इसको हम हाइड कर देते हैं। देन यहाँ पे आता है हमारे पास चैनल रैक। सो ये है हमारा चैनल रैक। देन उसके बाद आता है मिक्सर। सो एक ट्रैक बनाने के लिए आपको ये पांच जो चीज़ें हैं, पांच इसकी विंडोज़ हैं, वो बहुत अच्छे तरीके से आपको यूज़ करनी पड़ेंगी।
देन यहाँ पे हमारे पास है ब्राउज़र। सो ये आप देख सकते हो, ये है ब्राउज़र। यहाँ पे जितने आपके सैम्पल पैक्स हैं आप यहाँ पे ऐड करोगे, जब आपको यूज़ करने हैं सो आप ये यहाँ से शो कर सकते हो। देन उसके बाद जब यूज़ में नहीं है सो यहाँ से आप इसको हाइड कर सकते हो। देन यहाँ पे हमारे पास आता है open project and plugin picker. So इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो जितने भी आपके प्रोजेक्ट में पैटर्न्स क्रिएट होंगे वो यहाँ पे शो होंगे एंड जितने भी आपने इंस्ट्रूमेंट्स लिए हैं वो यहाँ पे शो होंगे, इंस्ट्रूमेंट्स प्लस सैम्पल्स। सो यहाँ पे अभी आप देख सकते हो ये चार सैम्पल्स हैं जो डिफ़ॉल्ट प्रोजेक्ट में आते हैं FL studio के। एंड जैसे ही आप इसके ऊपर अपना माउस कर्सर लेके जाओगे सो आपको वो साउंड सुनाई देगी। एंड यहाँ पे जो अभी पैटर्न्स हैं वो आप देख सकते हो बिल्कुल एम्प्टी हैं। सो अगर हम यहाँ पे माउस कर्सर लेकर जाएंगे सो हमें कुछ सुनाई नहीं देगा। एंड यहाँ से आप न्यू पैटर्न भी क्रिएट कर सकते हो। देन नेक्स्ट आइकन है हमारे पास open plugin project picker. So यहाँ पे अगर आप क्लिक करोगे तो सारी की सारी प्लगइन्स जो हैं वो आपको शो हो जाएंगी जो FL studio की स्टॉक प्लगइन्स हैं। साथ में अगर आप कोई थर्ड पार्टी VST प्लगइन भी इसमें ऐड करते हो सो वो भी यहाँ पे शो हो जाएंगी। देन यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ आपके पास जो प्लगइन्स होंगी वो इफेक्ट प्लगइन्स होंगी, कुछ आपके पास जो होंगी वो इंस्ट्रूमेंट प्लगइन्स होंगी। फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप देख सकते हो ये सारी इंस्ट्रूमेंट प्लगइन्स हैं। एंड अगर हम बात करें इफेक्ट प्लगइन्स की सो यहाँ पे है इफेक्ट प्लगइन्स जैसे reverb, delay, EQ, limiter, multi band compressor, compressor. So सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिलेंगी इफेक्ट VST प्लगइन्स जो हैं। देन उसके बाद नेक्स्ट जो हमारे पास आइकन है वो है व्यू टेम्पो टैपर। सो यहाँ पे आप टेम्पो टैप कर सकते हो अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है कि आपने कोई वोकल रिकॉर्डिंग करनी है और उसका बीपीएम आपको नहीं पता है, सो आप यहाँ से टैप कर सकते हो। इसके ऊपर भी एक डेडिकेटेड वीडियो आएगी। देन यहाँ पे आपके पास नेक्स्ट है व्यू टच कंट्रोलर। सो ये बेसिकली आपके टच कंट्रोलर है। यहाँ पे ये आपको रिक्वायर्ड नहीं होगा अगर आप नॉर्मल अपने ट्रैक्स बना रहे हो तो। देन यहाँ पे है परचेज FL studio और अपग्रेड। सो अगर आप इस पर क्लिक करोगे देन अगेन ये FL studio की वेबसाइट पे आपको ले जाएगा। सो आप यहाँ पे देख सकते हो कि आपको क्या परचेज़ करना है। अभी जो मैं यूज़ कर रहा हूँ वो है FL studio Fruity edition. And यहाँ पे अगर मुझे अपग्रेड करना है सो आप ये देख सकते हो मुझे इतना पे करना होगा एंड मेरा जो FL studio का लाइसेंस है वो ऑटोमेटिकली अपग्रेड हो जाएगा। ऑटोमेटिकली क्या, वो तो जब पे करेंगे तब होगा। सो इस टाइप से आप यहाँ से चीज़ें कर सकते हो। And last but not the least यहाँ पे हमारे को तीन बटन्स मिलते हैं जो कि है मिनिमाइज, आपका रीस्टोर और मैक्सिमाइज। सो ये हो गया मैक्सिमाइज, ये हो गया रीस्टोर एंड यहाँ पे है क्लोज बटन। सो यही था FL Studio 20 का इंट्रोडक्शन और छोटा सा बिगिनर लेसन। नेक्स्ट वीडियोस आएंगी जहां पे मैं एक एक चीज़ आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। सो वीडियो को कर देना लाइक, चैनल को कर देना सब्सक्राइब, क्योंकि ऐसे ही FL Studio से रिलेटेड आपके लिए वीडियोस आगे आते रहेंगे।